रतन टाटा से प्रेरित एक यूवक ने बीस हजार करोड रुपे दान कर दिये रतन टाटा ने अपनी शक्सियत के लोगों को प्रभावित किया कई लोगों पर अपनी कहरी छाप छोड़ी छोटे मोटे ऐसे कई लोग रहे जिन्होंने उनसे प्रिणा ली समाज कल्यान की और कुछ उनी के रास्ते पर चलने की कोशिश की देश के सबसे बड़े रियल स्टेट बिजनेस समों लोडा ग्रूप ने भी टाटा ग्रूप के इसी नक्षे कदम पर चलने का फैसला किया और इसके लिए लोडा ग्रूप ने करीब 20,000 करोड रूपे दान देने का फैसला कर दिया है अभी शीक लोडा और उनके परिवार ने मैक्रोटेक डेवलप में अपनी हिस्सेदारी का एक बड़ा हिस्सा लोडा फिलिंक थ्रोपी फांडेशन को दान करने का फैसला किया है इस फांडेशन में जाने वाला ये पैसा कई समाजी कारिक्रमों में खर्च किया जाएगा जनकल्यान के लिए खर्च किया जाएगा और ये प्रेणा रतन टाटा से ही ली गई पूरे बिजनस वर्ल्ड में अभिशीक लोड़ा के इस फैसले को लेकर चर्चा भी हो रही है लोग यह जानना चाह रहे हैं कि आखिर कौन है अभिशीक लोड़ा जिन्होंने इतनी बड़ी रकम समाज की भलाई के लिए दान दे दी बिजनसमें अभिशीक लोड़ा के बारे में विस्तार से आप जाने हैं तो हम आपको बताते हैं कि लोड़ा ग्रूप की प्रमोटर हैं अभिशीक लोड़ा और उनका परिवार मैक्रोटेक डेवलेपर्स लिमिटेड में अपनी बड़ी हिस्सेदारी रखता है मैक्रोटेक डेवलेपर्स देश के टॉप रियल एस्टेट डेवलेपर्स में से एक है और ये लोड़ा ब्रैंड के तहट प्रॉपर्टीज बेसता है अभिशीक लोड़ा ने एक एहम फैसला लेते हुए अपनी कमाई का एक बड़ा हिस्सा परमार्त के लिए जनकल्यान के लिए लोगों की भलाई के लिए दान करने का फैसला किया एक एकाई लोड़ा फ्लिन्थ्रेपी फांडेशन को अब दान कर दिया जाएगा और इसके कुल किमत करीब 20 हजार करोड रुपे बताई जा रही है और ऐसे में इसकी पूरी दुनिया भर में चर्चा हो रही है दरसल रतन टाटा से प्रभावित अभिशीक लोड़ा ने ये एक बड़ा फैसला लिया राश्ट्री और सामाजिक कामों के लिए अपनी संपत्ती का एक बड़ा हिस्सा दान देने के परिवार के फैसले पर मैक्रोटेक डिवलपर्स के मैरेजिंग डिरेक्टर और सीओ अभिशीक लोड़ा ने बताया कि करीब सौ साल पहले टाटा परिवार ने अपने उद्यम में अपने हिस्सेदारी का एक बड़ा हिस्सा टाटा ट्रस्ट को दे दिया था और पूरे भारत देश पर उनके इस कदम का बहुत व्यापक असर देखने को मिला टाटा ट्रस्ट की ओर से किया गया ये अच्छा काम लगातार लोगों को प्रेजित करता रहता है और इस बार जब उन्होंने बीस हजार करोड रुपए के संदर में ऐसा फैसला लिया तो टाटा परिवार की ओर से किया गया सौ साल पुराना भी वो फैसला इनके दिल और दिमाग पर था और उसके बाद रतन टाटा ने जिस तरह से परमात के काम में बिलकुल निस्वारत भाव से इस तरह का दान देने का काम किया था वो सबसे एहम रोल ने भागया अभीशेक लुड़ा के इस बीस हजार करोड के दान के काम में और उससे एक बड़ी प्रेना अभीशेक लुड़ा को मिली इस एहम खबर पर अपनी राय हमें कमेंट्स करके जरूर बता है झाल